अस्सलाम वालेकुम welcome back to Zaika apne kitchen ka। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गुथे हुए आटे की बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी। ये रेसिपी बिल्कुल अलग है और नई है। आप इसको बहुत ही आसानी से अपने घर में बना सकते हैं।
तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है डेढ़ कप के करीब गेहूँ का आटा। गेहूँ के आटे को हमने यहाँ पर छान के लिया है और इसको हमने एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है। आप चाहें तो इसको मैदा से भी बना सकते हैं और इसमें हम ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच के करीब नमक। नमक को हमने ऐड कर दिया है और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। नमक और आटे को यहाँ पर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पर आपको एक संग सारा पानी नहीं डाल देना है। अगर आपने एक संग सारा पानी डाल दिया तो जो आटे का डो है ना, वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने स्टार्टिंग में थोड़ा पानी डाला था और इसमें हमने थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एकदम टाइट डो बनाकर तैयार कर लेना है। और ये नाश्ता इतना झटपट बनता है कि देख लेंगे ना तो खुद को बनाने से रोक नहीं पाएँगे। तो यहाँ पर हमने आटे को अच्छे से मसलते हुए एकदम सख्त डो लगाकर तैयार कर लेना है। जैसे हम पूड़ी का डो लगाकर तैयार करते हैं, ठीक उसी तरह से हमने इस आटे को भी अच्छे से मसल मसल कर बिल्कुल लगाकर तैयार कर लिया है।
हमने एक पैन लिया हुआ है, इसमें हम एक लीटर के करीब पानी डाल देंगे। ये हमारी एक लीटर की पानी की बोतल थी, वो हमने इसमें डाल दी है। इसमें एक छोटे चम्मच नमक डाला है और इसी चम्मच से हमने इसमें तेल डाल दिया है। तेल डालने के बाद पानी को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और गैस को ऑन कर देंगे। यहाँ पर हमने गैस ऑन कर दी है और हमने जो गुथा हुआ आटा लिया था ना, उसे हम सीजर की मदद से काट लेंगे और इसको इस तरह से काट कर इसके अंदर डालते रहेंगे। ये बहुत ही इजी रेसिपी है, फटाफट बनकर तैयार होती है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस चीज़ का आप ध्यान रखें, इसको छोटा-छोटा काटें और ज़्यादा बड़ा नहीं काटें। और इस बात का भी ध्यान रखें कि पानी में उबाल आता रहना चाहिए। साइड में मैंने यहाँ पर इसको काट लिया है और इसको हम इसमें डाल देंगे। ज़रूरी नहीं है कि आप इसके ऊपर काटें, आप एक साइड में काट कर भी इसके ऊपर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारी जो आटे की गुथी हुई रेसिपी थी वो इसके अंदर डाल दी है और इसको हम अच्छे तरीके से बाउल होने तक पकाएंगे। यहाँ पर हमें इसे पंद्रह मिनट तक बाउल होने तक पकाना है। ये देखिए इसमें अच्छे से बाउल आ रहा है और ये बहुत ही अच्छे तरीके से पक जाएंगी, अंदर से जो है ना स्टीम हो जाएंगी। और इसको अब हम बाहर निकाल लेते हैं। आप चाहें तो एक चलनी की मदद से भी निकाल सकते हैं। आप एक बड़ी चलनी लीजिए और इसमें इसको डाल दीजिए और ये अच्छे तरीके से निकल जाएंगे। यहाँ पर आप इस बात का ध्यान रखिए कि आप इसको बड़ी प्लेट में निकालें ताकि ये चिपकेंगे नहीं। आप देख सकते हैं कितने टेस्टी लग रहे हैं और कितने सुंदर लग रहे हैं, देखने में ये बहुत ही ज़्यादा यमी होते हैं। तो चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। हमने गैस पर एक पैन रख लिया है और इसमें हमने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालने के बाद हमने यहाँ पर एक छोटा चम्मच ज़ीरा डाल दिया है। ज़ीरा को हम तड़का के इसमें हमने लहसुन दो चार काट के इसमें डाल दिए हैं। आप इसको अच्छे तरीके से पका लीजिए। यहाँ पर मैंने लहसुन को अच्छे से पका लिया है और यहाँ पर मैंने आधी प्याज लेकर इसको चॉप करके इसमें डाल देनी है। यहाँ पर मैंने प्याज को इसमें डाल दिया है और इसको हल्का पकाना है, ज़्यादा पकाना नहीं है, हल्का ही सौटा करना है। और यहाँ पर मैंने आधा कटा हुआ टमाटर इसमें डाल दिया है।
और इसको भी हमें हल्का ही पकाना है ताकि हमारी ये ज़्यादा गले नहीं, बस हल्का चलाना है इनको ताकि इनमें क्रंचीपन रहे। और यहाँ पर हमने शिमला मिर्च काटी थी, शिमला मिर्च को भी हम इसमें शामिल कर देते हैं। शिमला मिर्च को हमने डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लिया है। और अब हमने यहाँ पर लिया है एक चम्मच पिज़्ज़ा सॉस। पिज़्ज़ा सॉस में हम डाल देंगे आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स कर लेंगे। इससे ना कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। और इसको मिक्स करके हम एक तरफ रख देंगे। ये देखिए इसमें कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा इसका। और इसमें हम डाल देंगे पास्ता मसाला। पास्ता मसाला को डालने के बाद हम इसको यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमने पास्ता मसाला डाल दिया है और इसको हमने मिक्स कर लिया है और इसको अब हम एक तरफ रख देते हैं। तो चलिए हमने इसको एक तरफ रख दिया है और हमने जो अपनी सब्जियाँ ली थी ना, उनको हमने अच्छे से क्रंची होने तक पका लिया है। ना तो ये ज़्यादा पकी है, ना ही आपको सब्जियों को ज़्यादा कच्चा रखना है, बस हल्का क्रंचीपन रखना है। और जो हमने पिज़्ज़ा सॉस बनाया था ना, वो हम इसमें शामिल कर देंगे। आप इसकी जगह टोमेटो केचप और पास्ता मसाला डायरेक्ट डाल सकते हैं। ये देखिए इससे इसका कलर ना बहुत ही ज़्यादा प्यारा आता है और टेस्ट इसका बहुत यमी आता है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने इसको हल्के से पका लिया है और हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच काली मिर्च को दरदरा करके पीस लिया था और ये देखिए हमने इसको मिक्स कर दिया है। और हम क्या करेंगे ना, जो हमने नाश्ता बॉईल करके रखा हुआ था वो हम इसमें डाल देंगे। हमने इसमें आधा डाला है, आधी रेसिपी हमने रहने दी है, वो हम बाद में बनाएंगे। तो हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। ये देखिए यहाँ पर हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यमी बनती है। ये बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच नमक। नमक हमने इसमें कम यूज़ किया है क्योंकि हमने इसमें आटे में भी नमक मिलाया है और बाउल होने में भी नमक मिलाया है। आप तो अपने हिसाब से मिला सकते हैं। तो चलिए ये रेसिपी हमारी बहुत ही अच्छी तरीके से बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे ना, इसे लिड से दो मिनट के लिए कवर करके पका लेंगे। ये देखिए ये बहुत ही अच्छे तरीके से पक चुकी है और इसका जो कच्चापन था ना आटे का, वो भी निकल चुका है और ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार हुई है। तो अब हम इसे हरे धनिए से गार्निश कर देंगे। यहाँ पर हमने इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालकर इसको गार्निश कर दिया है। फाइनली हमारे गुथे हुए आटे का पास्ता बनकर तैयार हो चुका है। ये हमने गुथे हुए आटे का पास्ता बनाया है। लग रहा है ना आपको बिल्कुल बाजार जैसा पास्ता। तो ये हमारा पास्ता बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमने आधा चम्मच घी डाला हुआ है, आप इसकी जगह ऑयल भी ले सकते हैं। और यहाँ पर हमने आधा चम्मच मैदा ली है। आप जितना घी लें उसी हिसाब से आधा चम्मच मैदा लें। आप इसकी जगह बटर भी ले सकते हैं। इससे क्या होता है ना, इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। बटर और घी यूज़ करने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। आप चाहे तो खाली मैदा भी भून सकते हैं। तो यहाँ पर हमें इस मैदा को इतना भूनना है जब तक कि इसका कलर गोल्डन ना आ जाए। ये देखिए हमने इसको इतना भूना है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो कप दूध। यहाँ पर हमें गैस बंद करके हमने गैस को ऑफ कर दिया है और हम दूध शामिल कर लेंगे। यहाँ पर हमने दो कप दूध लिया है और इसको हम शामिल करके अच्छे से मिला लेंगे और बिल्कुल हल्के हल्के मिलाना है ताकि इसमें लम्स ना पड़े, संग संग मिलाते जाना है और इसको मिक्स करने के बाद आप गैस को ऑन कर दीजिए। यहाँ पर मैंने गैस को ऑन कर दिया है और हम यहाँ पर डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और यहाँ पर हमने डाल दिया है आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और इसको हम यहाँ पर अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पर हमने डाल दिया है आधा चम्मच नमक और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
क्योंकि हमने गैस को इसलिए बंद कर दिया था क्योंकि लम्स पड़ जाते हैं, गांठें पड़ जाती हैं, वो सही नहीं होती हैं। तो हमने गैस को बाद में चालू कर दिया है और इसको हम यहाँ पर अच्छे से पका लेंगे। और यहाँ पर हमने लिया है एक पैन और इसमें हमने डाल लिया है एक चम्मच ऑयल। और ऑयल डालने के बाद यहाँ पर हमने तीन लहसुन को काट कर इसमें डाल दिया है। इसको हमने अच्छे से मिला लिया है ताकि हमारे लहसुन पक जाए। और यहाँ पर हमने एक प्याज को चॉप करके इसमें डाल लिया है। प्याज को हमें हल्का ही क्रंची करना है, ज़्यादा नहीं ब्राउन करना है। ये देखिए हमारी प्याज हल्की सी क्रंची हो चुकी है। और इसमें हम यहाँ पर डाल देंगे एक कटा हुआ टमाटर। कटे हुए टमाटर को हमने अच्छे तरीके से मिला लिया है क्योंकि हमें इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए, ज़्यादा पकाना नहीं है। और यहाँ पर हमने लिया एक शिमला मिर्च और शिमला मिर्च को काट कर भी हमने इसमें मिला लिया है। आपके पास जो सब्जियाँ हों आप वो डाल सकते हैं। और इन सब्जियों को पकाने के बाद सब्जियों को हमने पकाया था वो भी हम इसमें डाल देते हैं और इसको यहाँ पर हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए हमने इसमें मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं इसकी ग्रेवी कितनी रिच लग रही है और कितनी टेस्टी और यम्मी लग रही है। अब हमारी जो रेसिपी आधी बची हुई थी ना, आधी हमने पहले बना ली है और आधी जो बची थी वो हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे तरीके से यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसको मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लिया है। बनकर तैयार है ना हमारा वाइट सॉस पास्ता। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा यम्मी बना हुआ है।
तो इस तरह से हमने बहुत ही आसान तरीके से ये बाज़ार से दो तरह के पास्ते बनाकर तैयार किए हैं। वैसे तो ज़्यादातर लोग पास्ता मार्केट से ही खरीद कर लाते हैं, पर आप इस तरह से घर पर ही बनाकर सर्व करेंगे ना तो कोई पहचान भी नहीं पाएगा कि आपने गुथे हुए आटे से तैयार किए हैं। इसका टेक्सचर भी बहुत ही क्रीमी और मसालेदार लग रहा है। आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।